पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath के बयान को लेकर अब मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने उन पर हमला बोला है। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि kamalnath ना तो चाय वाले हो सकते हैं और ना ही मामा और ना ही किसान हो सकते हैं, क्योंकि मामा तो वो होते हैं जो माँ बहनों की इज्जत करता है, लेकिन kamalnath तो कभी नहीं करते और ना ही नाथ किसान हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने किसानों से किए वादे पूरे नहीं किए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath के बयानों को लेकर भाजपा ही उन पर जोरदार हमला कर रहे हैं। पहले बीजेपी अध्यक्ष और गृह मंत्री ने kamalnath को पैसे के घमंड में चूर और अहंकारी व्यक्ति बताया था। अब स्वयं मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने उन पर हमला बोलते हुए कहा कि kamalnath पर मुझे तरस आता है। कई बार लगता है कि उनकी उम्र उन पर हावी हो चुकी है, तभी वो कहते हैं कि मुझे विधायकों की कोई जरूरत नहीं है। विधायक क्या होते हैं, लोकतंत्र में चुने हुए जनप्रतिनिधि की हैसियत भी संविधान में बताई गई है और kamalnath भी जानते हैं कि विधायक ही मुख्यमंत्री चुनते हैं।
अब मुझे तो kamalnath जी पे तरस आता है, कई बार लगता है उम्र अब हावी हो रही है। अब वो कहते हैं मुझे विधायकों की जरूरत ही नहीं। विधायक क्या होता है? लोकतंत्र में चुने हुए जनप्रतिनिधि की हैसियत भी संविधान में बताई गई है और कांग्रेस ये भी जानती है कि मुख्यमंत्री विधायक ही चुनते हैं। शायद पहले भी कहते थे मुझे जरूरत नहीं है तो लोग निकल आए। अब कह रहे हैं, अभी से कह रहे हैं मुझे जरूरत नहीं है, जाओ जहां जाना हो।
मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि kamalnath पता नहीं क्या-क्या बोलते हैं। उन्होंने कल ही कहा था कि ना तो मैं चाय बेचने वाला हूं और ना ही मैं मामा हूं। अब kamalnath मामा तो बन नहीं सकते, क्योंकि मामा वो होते हैं जिनके दिल में बहन बेटियों के लिए सम्मान होता है, और वो चाय वाले भी नहीं हो सकते, क्योंकि चाय वाला तो कोई गरीब ही हो सकता है। सोने की चम्मच मुंह में लेकर पैदा होकर कॉरपोरेट राजनीति करने वाले और मौका मिलते ही पूरे प्रदेश को लूटने वाले कैसे चाय वाले हो सकते हैं।
ना मामा हूं तो मामा तो तुम हो ही नहीं सकते। मामा वो होता है जिसके दिल में बहनों और बेटियों के लिए इज्जत होती है। मामा तो वो ही हो सकता है, हर कोई मामा थोड़ी हो सकता है। तुम किसान हो नहीं सकते क्योंकि किसानों के वादे तुमने कभी पूरे ही नहीं किए। कर्जा माफी का वादा करके मुकर गए। माटी की सौंधी सुगंध आप जानते नहीं हो, और चाय वाला तो कोई गरीब ही हो सकता है। सोने की चम्मच मुंह में लेके पैदा होके कारपोरेट राजनीति करने वाले और मौका मिलते ही पूरे प्रदेश को लूटने वाले कैसे चाय वाले हो सकते हैं?
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.